रावत्सर शेतर से गुजरने वाले हनमानगड के संगेडमेगा हाईवे पर दनासर के पास से आज सुबह हुई शड़क दुरुगटना में एक वेक्ति की मौके पर मोत हो गई वैं दूसरा वेक्ति गंभी रूप से गाहिल हो गया गयल को रावत्सर श्तित राजकेजी के सालिये के ट्रोमा सेंटर में प्राजमिक उप्चार के बाद जिला चीकिसालिये रेफर कर दिया गया दुरुगटना की सूचना मिलते ही दनासर चोकी प्रबारी इमी चंद मोके पर पहुंचे वै दुरुगटना गरस्त वानों को हाईवे से हटवाने का कर्या शुरू किया जानकरी के नुसार मिर्तक रामेसरलाल पुत्र माविरलाल सेनी अपने बतीजे केलास पुत्र जिसराम सेनी निवासी गोटषडा खेतरी जिला जुन-जुनों के साथ केंटर लेकर रावत सरकी और आ रहे थे इसी दुरान दन्नासर स्तित आपनी योजना के सामने इंटों से वरे एक ट्रॉले से टक्कर होगी जिसमें रामेसरलाल की मौके प्रिमोत होगी दुरूगटना इतनी तेज थी कि केंटर चालक के शव की पहचान करना भी मुश्किल हो गया था केंटर सवार दोनों गैक्टी आपस में चाचा बतीजा थे मिर्तक के बेटे प्रकाश शेनी ने पुली स्ताना रावत सर में ट्रक्ट चालक के खिलाब मुक्तमा दर्ज कर वाए है झालक के शव कर दो दो प्रकाश बना भी मुश्किल हो जब खिलाब मुश्किल हो जब तो बाहिए है